तो हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपने PhonePe के ज़रिए अपने लोन का ईएमआई अमाउंट कैसे भर सकते हो, मतलब कि किश्त को कैसे भर सकते हो। ठीक है, वीडियो को कंप्लीट एंड तक देखिएगा। यहाँ पर मैं आपको Step-by-step सारा कुछ बताने वाला हूँ, तो वीडियो को बिना टाइम वेस्ट के हम शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख पा रहे होंगे कि मैंने PhonePe को ओपन कर लिया है। PhonePe को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सबसे ऊपर जो है पहला ऑप्शन देखने को मिल जाता है रिचार्ज एंड बिल पेमेंट्स का। ठीक है, तो आपने क्या करना है, यहाँ पर सबसे पहले सी ऑल के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर और नीचे जाना है एंड यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा फाइनेंशियल सर्विस एंड टैक्सेस का। ठीक है, तो आपने यहाँ पर आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा Loan Repayment का, तो आपने यहाँ पर क्लिक करना है। ठीक है, जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पर दोस्तों सर्च का ऑप्शन मिल जाता है, तो आपने यहाँ पर सर्च कर लेना है। मुझे जैसे कि एक किस्त भरनी थी टी वी एफ क्रेडिट में, तो यहाँ पर मैं टी वी एफ क्रेडिट डालूंगा। यहाँ पर डालने के बाद आपको जो है एग्रीमेंट नंबर, जो आपका लोन नंबर होता है वो यहाँ पर फिल कर देना है। ठीक है, तो सिंपली से मैं अपना लोन नंबर यहाँ पर फिल कर देता हूँ। Then यहाँ पर कन्फर्म पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम कन्फर्म पर क्लिक करते हैं तो आपके पास आपका जो है नेम शो हो जाएगा, आपका जो बिल डेट है वो शो हो जाएगा। ठीक है, एंड लोन नंबर जो है वो भी शो हो जाएगा। अगर आप हाइड करना चाहते हो तो इसको हाइड भी कर सकते हो। Then नीचे आपको यहाँ पर इंटर अमाउंट करना है, जो भी अमाउंट था वो उसको आप यहाँ पर डाल सकते हो। तो मैं जल्दी जल्दी से अपना जो अमाउंट है उसको एंटर कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने अपना जो अमाउंट है वो एंटर कर दिया है। Then यहाँ पर प्रोसीड टू पे पर क्लिक करेंगे एंड जो भी आपका बैंक अकाउंट है आप यो सिलेक्ट कर लीजिए। Then यहाँ पर अपना यूपीआई पिन एंटर कर दीजिए। एंटर करने के बाद राइट एंड साइड पर क्लिक कीजिए एंड यहाँ पर चेकिंग सिक्योरली होगा, सॉरी कनेक्टिंग सिक्योरली, एंड आपका जो है पेमेंट हो जाएगा। अभी यहाँ पर दोस्तों आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप कोई भी लोन भरते हो तो वहाँ पर इसको अपडेट होने में वहाँ पर तीन दिन का टाइम लग जाता है। ठीक है, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर डन पर क्लिक करते हैं एंड दोस्तों ये पेमेंट है वो हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो आप भी इसी तरह से अपना जो किस्त है जो ई एम आई PhonePe के ज़रिए भर पाओगे। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा।